कारें समृद्धि का प्रतीक थीं। दशकों तक बीजिंग के सिटी प्लानर शहर को कारों के लायक बनाने में जुटे रहे। आज शहर में 60 लाख कारें हैं। जिस बीजिंग में कभी साइकिलों का राज हुआ करता था, वो आज ट्रैफिक जैम की राजधानी हो गया है। दो साल पहले पूरा शहर अचानक रंग बिरंगी साइकिलों से भर गया, जिन्हें किराए पर लिया जा सकता था। ऐप की मदद से और 30 यूरो सेंट प्रति घंटे के किराए पर शहर में कहीं भी साइकिल ली जा सकती थी। तो क्या आधुनिक तकनीक की मदद से बीजिंग में फिर पुराना साइकिल का जमाना लौट आया है? साइकिल किराए पर देने वाली कंपनियों में पहली थी 2016 में शुरू हुई मोबाइक। आज उसके पास दुनिया भर में 20 करोड़ यूजर हैं।
曾经是百团大战，就是有几百个公司。
शुरू में गलाकाट प्रतिस्पर्धा थी।
现在 市场上 真正竞 争只有四家公司，现 在 就很快可以盈利。
उस समय बाजार में सौ से ज्यादा कंपनियाँ थी, अब तीन से चार रह गई हैं। अभी भी हम मुनाफा नहीं कमा रहे हैं, लेकिन हम धीरे धीरे उस ओर बढ़ रहे हैं।
在今 年九月，前几年，我们有非常好
सितंबर में हमारे नतीजे बहुत अच्छे थे, इतना तो मैं आपको बता ही सकता हूँ।
改 善了很多，非常就是大幅改善了一个财务的表现，我可以这么来回答。
बीजिंग के ज्यादातर लोग साइकिल का इस्तेमाल बहुत छोटी दूरी के लिए करते हैं, यात्रा के आखिरी हिस्से के लिए, मेट्रो स्टेशन से दफ्तर या फिर घर तक। लंबे समय बाद पहली बार साइकिल चलाने वालों की तादाद फिर से बढ़ रही है।
Das war auf jeden Fall der positive Effekt auch von diesen ganzen äh, Bike-Sharing-Firmen, dass da ein totales Umdenken stattgefunden hat in den Städten, in den Stadtverwaltungen und dass man wirklich heute drüber nachdenkt in sehr, sehr vielen Städten.
ये उन बाइक शेयरिंग कंपनियों का सकारात्मक असर है कि वहाँ सोच में बदलाव सामने आया है। बहुत से शहरों का प्रशासन अब सोच रहा है कि ऐसा क्या किया जाना चाहिए कि लोग साइकिल चलाना पसंद करें।
इसके लिए शहरों में साइकिल लेन बनाई गई हैं। लेन चौड़ी हैं और लोग आसानी से आगे बढ़ते हैं, लेकिन कुछ बाधाएँ भी हैं, जैसे कि जब कार के लिए मुड़ने की लाइट होती है तो साइकिल के लिए सीधे जाने का सिग्नल होता है। अब भी बहुत से कार वाले अपनी गाड़ी साइकिल लेन के ऊपर पार्क कर देते हैं या वहां रोक लेते हैं, यानी बहुत कुछ करना बाकी है। दूसरी ओर किराए की साइकिलों में आई तेजी के नतीजे भी मिले जुले हैं। कंपनियों के बीच गला काट प्रतिस्पर्धा का असर ये हुआ है कि सड़कों पर बहुत ज्यादा साइकिलें आ गई हैं और उन्हें अक्सर किनारे धकेल दिया जाता है। शहर के बाहरी हिस्से में साइकिलों का ढेर, जिन्हें प्रशासन ने शहर से जमा कर यहाँ इकट्ठा कर दिया है। तकरीबन हर चीनी शहर में इसी तरह की साइकिलों की कब्रगाह है। जो कंपनियां दिवालिया नहीं हुई हैं, उन्हें इसका एक बड़ा हिस्सा लेना पड़ रहा है। बाकी के साथ क्या होगा किसी को नहीं पता। बीजिंग के IT hub Zhongguancun में वे हर दिन गली मोहल्ले से गुजरते हैं और साइकिल जमा करते हैं। वे इन्हें यहाँ पहुंचाते हैं जहाँ इनकी जरूरत है, मेट्रो स्टेशन के गेट पर।
झोंगवानकुन किराए पर साइकिल लेने वालों का गढ़ है। मिस्टर डोंग एक साल पहले अपने गांव से बीजिंग आए हैं और अब रोज के हिसाब से काम करते हैं। महीने में वो करीब 600 यूरो कमा लेते हैं, जो चीन की औसत कमाई का आधा है।
सुबह नौ बजे ज़्यादा काम होता है। उसके बाद सब अपने दफ्तरों में चले जाते हैं, साइकिलें कहीं कहीं खड़ी कर दी जाती हैं। इन्हें इकट्ठा करने वाली गाड़ी कुछ ही मिनटों में भर जाती है।
बीजिंग के युवाओं को पुराना मजा मिल रहा है, साइकिल चलाने का मजा। एक छोटी सी दुकान बीजिंग वासियों को दिखा रही है कि साइकिल चलाने में भी मजा आ सकता है। ग्राहक अपनी साइकिलें यहाँ खुद डिजाइन कर सकते हैं।
是你自己来选更好一点，你 因为你的 喜 你喜欢什 么颜色，
आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं। आजमा कर देखिए आपको क्या पसंद है।
你 就可以随便对，你可以试所有的东西，你都可以试，对。现在很 多人还在骑共享 单车，但是 他们是觉 得太 难骑了，那种只能 很短的 距离还可以，但是太小 了或者太 难骑了，而且 现 在这个状态也越 来越不好，因为维 护的不是 那么好，所以 那很有一 些人骑过以 后就会觉得 我想要 一 辆自己的自行车，所以 其 实也是好事，当然这 个是很慢的一个过程。
कुछ ग्राहक किराए की साइकिलों का इस्तेमाल कर साइकिल चलाना सीख रहे हैं। वो उनका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उन्हें आरामदेह नहीं पाते। कोई बहुत छोटी है तो कोई बहुत मुश्किल से चलने वाली। कोई छोटी दूर के लिए ठीक है और बहुत से किराए के साइकिल खस्ता हाल हैं। उनकी ठीक से मरम्मत नहीं होती। इस अनुभव के बाद बहुत से लोग अपनी साइकिल खरीदना चाहते हैं। ये अच्छी बात है, लेकिन बहुत धीमा रास्ता है।
किराए की साइकिलों ने बीजिंग को मौका दिया है खत्म हो चुके साइकिल राज और आधुनिक महानगर में सामंजस्य लाने का। शहर में भविष्य के लिए एक टिकाऊ परिवहन व्यवस्था बनने में अभी वक्त लगेगा।